यूपी board exam 2022 के लिए class 12 biology most important long questions बताएँगे। ये सभी क्वेश्चंस जो बताएँगे, इसी में से क्वेश्चन फंस जाएँगे। board exam में इन्हीं में से सभी क्वेश्चन फंस जाएँगे, अलग से कुछ नहीं आएगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, इसलिए सभी लोग ध्यान से पूरा video देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जीनी इंजीनियरिंग और इसके उपयोग लिखिए। देखिए, इस तरह से अगर प्रश्न नहीं पूछा जाता है तो इसी प्रश्न को इस तरह से पूछा जाता है, पुनर्योगज डीएनए तकनीक क्या है, इसकी क्रियाविधि और अनुप्रयोगों का वर्णन कीजिए। अगर ऐसे प्रश्न नहीं आएगा तो इस तरह से आएगा, है वही प्रश्न, वही आंसर आपको लिखना है, सेम वही चीज है, पुनर्योगज डीएनए तकनीक क्या है, इसकी क्रियाविधि और अनुप्रयोगों को लिखिए। अगर इस तरीके का प्रश्न नहीं आता है तो ऐसे प्रश्न पूछा जाएगा कि जेनेटिक इंजीनियरिंग और इसकी उपयोगिता लिखिए। जेनेटिक इंजीनियरिंग और इसकी उपयोगिता, सेम वही क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे, एक ही क्वेश्चन अलग अलग तरीके से पूछा जाता है। फिर अगला है आनुवांशिक अभियांत्रिकी और इसके उपयोग लिखिए। अगर इस तरह से नहीं पूछा जा रहा है तो इस तरह से पूछा जाएगा, आनुवांशिक अभियांत्रिकी और इसके उपयोग लिखिए। ये क्वेश्चन जो हम बता रहे हैं वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसी में से फंस जाएगा, और हो सकता है ये क्वेश्चन जरूर आए किसी न किसी नाम से, इतने सारे नाम जो बता रहे हैं। अब यदि इस तरह से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता तो पूछा जाएगा जीनी अभियांत्रिकी से आप क्या समझते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए तकनीक की सहायता से इंसुलिन उत्पादन की विधि का वर्णन कीजिए। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा। इस तरह से कई बार पूछा भी गया है क्वेश्चन, ये कई बार प्रश्न पूछे भी गए हैं। Very very most important question है। अगर ये क्वेश्चन नहीं आता तो इस तरह से पूछा जाएगा जैव प्रौद्योगिकी क्या है और इस प्रौद्योगिकी के उपयोगों को लिखिए, यानी जैव प्रौद्योगिकी क्या है, प्रौद्योगिकी के उपयोगों को लिखना है। तो इतने सारे मैंने नाम बताए हैं, इनमें से किसी भी नाम से ये क्वेश्चन आ सकता है और ये question very most important question है जो पहला नंबर बताया है। अब दूसरे क्वेश्चन पर आते हैं, आनुवांशिकता क्या है, मेंडल के नियमों की व्याख्या कीजिए। आनुवांशिकता क्या है बताना है, मेंडल के नियमों की व्याख्या कीजिए। अगर इस तरह से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है तो पूछा जाएगा मेंडल कौन थे, इनके तीनों नियमों की व्याख्या कीजिए, ऐसे पूछा जा सकता है। जो हम क्वेश्चन बता रहे हैं इन सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको मेरे चैनल से लेक्चर में मिल जाएँगे। आप लोग जाकर के उन वीडियोस को देख लीजिए, सर्च कर लीजिए। मेरे चैनल में टोटल video अपलोडेड है, सरल भाषा में चित्र सहित समझाया हुआ है। तो देखिए मेंडल कौन थे, इनके तीनों नियमों की व्याख्या कीजिए, इस तरह से आएगा। अथवा आनुवांशिकी किसे कहते हैं, आनुवांशिकी के नियमों का सचित्र वर्णन कीजिए। तो ध्यान से समझेंगे, एक ही प्रश्न है, अलग अलग तरीके से पूछा जा रहा है, थोड़ा सा चेंज है। आनुवांशिकता किसे कहते हैं या आनुवांशिकता क्या है इसमें पूछा गया, इसमें मेंडल कौन थे, इसमें आनुवांशिकी किसे कहते हैं। लास्ट में सेम वही है, मेंडल के नियमों की व्याख्या कीजिए, इनके तीनों नियमों की व्याख्या कीजिए, आनुवांशिकी के नियमों की व्याख्या कीजिए। तो आनुवांशिकी के नियम मेंडल के ही नियम होते हैं, इसलिए सेम एक ही है। फिर अगला क्वेश्चन है तीसरा, वाटसन एवं क्रिक मॉडल का सचित्र वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार परीक्षा में पूछा गया है, बार बार पूछा जाता है।
तो वाटसन और क्रिक मॉडल अगर ऐसे नहीं पूछा गया तो पूछा जाएगा डीएनए का द्विकुंडली मॉडल किसने दिया, सचित्र वर्णन कीजिए। इस तरह से पूछा जा सकता है, डीएनए का द्विकुंडली मॉडल किसने दिया, सचित्र वर्णन कीजिए। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बता रहे हैं। फिर अगर ऐसे नहीं पूछा गया तो पूछा जाता है डीएनए के द्विरज्जु की संरचना को समझाइए। इस तरह से पूछा जाता है डीएनए की द्विरज्जु की संरचना को। तो ध्यान से समझेंगे, किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछा जाए एक ही बात है, आपको वही लिखना है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। फिर अगला है युग्मक जनन क्या है, शुक्राणु जनन और अंडाणु जनन को चित्र सहित समझाइए। युग्मक जनन क्या है ये बताना है और फिर शुक्राणु जनन और अंडाणु जनन को चित्र से समझाना है। या कभी-कभी केवल शुक्राणु जनन पूछ लेते हैं कि शुक्राणु जनन की प्रक्रिया का सचित्र वर्णन कीजिए, या फिर आ जाता है कभी-कभी कि अंडाणु जनन क्या है, मानव में अंडजनन की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। तो देखिए यहाँ पर टोटल एक क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया कई बार, और केवल शुक्राणु जनन को भी कई बार पूछा गया है, केवल अंडाणु जनन को भी कई बार पूछा गया है। तो शुक्राणु जनन अंडाणु जनन दोनों अच्छे से तैयार कर लीजिए क्योंकि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आएंगे जरूर परीक्षा में। फिर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। फिर चार नंबर तक क्वेश्चन हो गया था। पांचवा नंबर है निषेचन किसे कहते हैं, मनुष्य में होने वाली क्रियाओं का उल्लेख कीजिए। निषेचन किसे कहते हैं, मनुष्य में होने वाली क्रियाओं का उल्लेख कीजिए तथा अंडाणु में शुक्राणु के प्रवेश का नामांकित चित्र बनाइए। ये question very very most important question है, इसको आप लोग अच्छे से तैयार कर लेंगे, बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है। निषेचन किसे कहते हैं, मनुष्य में होने वाली क्रियाओं का उल्लेख कीजिए और अंडाणु में शुक्राणु के प्रवेश का नामांकित चित्र बनाइए, बहुत बार पूछा गया है। अगर ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है तो पूछा जाएगा आवृत बीजी पौधों में निषेचन की क्रिया का सचित्र वर्णन कीजिए, यानी कि ये पौधों वाला हो जाएगा निषेचन और ये मनुष्यों वाला हो जाएगा निषेचन, तो इस तरह से पूछा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है लिंग सहलग्न लक्षण क्या है, मनुष्य में किन्हीं दो लिंग सहलग्न लक्षणों की वंशागति का रेखा चित्रों की सहायता से वर्णन कीजिए। ये भी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार परीक्षा में आया, बार बार पूछा जाता है परीक्षा में, इसलिए इसको भी अच्छे तरीके से तैयार कर लेंगे। अगर इस तरीके से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है तो पूछा जाएगा लिंग सहलग्न गुण किसे कहते हैं, हीमोफीलिया तथा वर्णांधता का सचित्र वर्णन कीजिए। सेम वही क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा दूसरी तरह से घुमाकर पूछ लिया गया है कि लिंग सहलग्न गुण किसे कहते हैं, हीमोफीलिया तथा वर्णांधता का सचित्र वर्णन कीजिए। सेम वही क्वेश्चन है। तो ये जो क्वेश्चन हम बता रहे हैं very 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 most important question है और सभी लोग अच्छे से तैयार कर लेंगे। इसके बाद सातवें नंबर पर आते हैं। देखिए सातवां क्वेश्चन है लिंग निर्धारण क्या है, मनुष्य में लिंग निर्धारण को समझाइए। तो लिंग निर्धारण भी कई बार पूछा गया, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर ऐसे नहीं पूछा जाता है तो पूछा जाएगा लिंग निर्धारण कैसे होता है, पक्षियों में लिंग निर्धारण क्रिया को समझाइए। देखिए पक्षियों में लिंग निर्धारण क्रिया कई बार आया है, मनुष्य से ज्यादा आया है। तो ये दोनों क्वेश्चन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाएगा तो ये आप हल कर लीजिए, ये पूछा जाएगा तो ये अच्छे से तैयार करके जाइएगा, कोई भी एक क्वेश्चन आ सकता है। फिर अगला क्वेश्चन है, पारजीनी जंतु किसे कहते हैं, इनका क्या महत्व? पारजीनी जंतु कहो या ट्रांसजेनिक जंतु कहो, किसी भी नाम से पूछा जा सकता है, चाहे पारजीनी जंतु किसे कहते हैं, चाहे ट्रांसजेनिक जंतु किसे कहते हैं, एक ही बात है। इनका क्या महत्व है, इनका क्या लाभ है, इनकी क्या उपयोगिता है, सब एक ही बात है। तो किसी भी नाम से पूछा जाए एक ही चीज है, आपको एक ही आंसर लिखना है। फिर अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के नर जनन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए। अगर नर जनन तंत्र नहीं आता है तो पूछा जाएगा मनुष्य के मादा जनन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए। दोनों तैयार कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। और मेरे चैनल में ये सारे video, जितने भी लॉन्ग क्वेश्चन आज हम बता रहे हैं, सारे video अपलोडेड हैं, आप लोग मेरे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग क्या है, इसकी उपयोगिता लिखिए। अब देखिए, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग को अंगुली छापी के नाम से भी पूछा जाता है। डीएनए अंगुली छापी क्या है, अंगुली छापी क्या है और इसकी क्रियाविधि का वर्णन कीजिए, इस तरह से पूछा जा सकता है। तो अंगुली छापी हो चाहे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग हो, एक ही बात है, इसकी उपयोगिता, इसकी क्रियाविधि, इसकी प्रोसेस, सारा कुछ मैंने बताया हुआ है। आप लोग मेरे चैनल में जाकर के देखिए, एकदम सरल भाषा में समझाया गया है। फिर अगला है, डीएनए द्विगुणन की क्रिया का सचित्र वर्णन कीजिए, या फिर कहा जाए कि डीएनए प्रतिकृतयन, प्रतिकृतयन की क्रिया का, या फिर कहा जाए डीएनए प्रतिरक्षी वाला, या फिर डीएनए रेप्लिकेशन, ये एक ही बात होती है। डीएनए द्विगुणन की क्रिया इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। और फिर अगला है, द्विनिषेचन और त्रिसंलयन को सचित्र समझाइए। फिर अगला है, मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र अथवा मलेरिया के लक्षण और उसके उपचार बताइए। तो मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम कई बार अलग अलग तरीके से घुमा कर आता है कि मलेरिया परजीवी किसके कारण होता है, या प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र लिखिए, या मलेरिया क्या है, मलेरिया के लक्षण, उसके उपचार बताइए, इस तरह से पूछा जाता है। फिर अगला है, मरुद्भिद में अनुकूलन को समझाइए। तो ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है, बार बार घुमा करके पूछा जाता है, या फिर जलोद्भिद भी आ जाता है, जलोद्भिद भी पूछा गया कई बार, लेकिन मरुद्भिद उससे ज्यादा बार आया है। तो मरुद्भिद में अनुकूलन को समझाइए।